नमस्कार, इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है हरियाणा पंच सरपंच चुनाव को लेकर के। तो सीएम मनोहर खट्टर, बीजेपी अध्यक्ष ओपी धनखड़ करेंगे आज बैठक। पंचायत चुनाव डेट इस दिन होगी घोषित। तो आज से दो दिन में इंतज़ार होगा ख़त्म, क्योंकि अभी भी ग्यारह बजे बड़ी खबर आई। जानेंगे इस वीडियो में हरियाणा पंचायत चुनाव को लेकर के क्या यहाँ पर बैठक करने वाली है सीएम खट्टर सरकार। तो आइए जानते हैं खबर को विस्तार से। तो अब यहाँ पर लंबा जो इंतज़ार कर रहे थे वो यहाँ पर इंतज़ार हो सकता है ख़त्म, क्योंकि अब इस दिन फैसला ले सकते हैं। यहाँ पर बड़ी खबर है। तो आइए जानते हैं ताज़ा खबर क्या है अपडेट। जी हाँ, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो जी हाँ, हरियाणा में पंच सरपंच चुनाव पार्टी सिंबल पर नहीं होगा। पंचायत चुनाव कमेटी की रिपोर्ट में बीजेपी का फैसला, जिला परिषद पर फैसला भी बाकी। तो ये बड़ी खबर है। तो आदमपुर के साथ ही हरियाणा में होने वाले पंचायत चुनाव को लेकर भी बीजेपी पूरी तैयारी कर रही है। तो पार्टी की पंचायत चुनाव कमेटी ने प्रदेश अध्यक्ष ओपी धनखड़ को अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। तय हुआ है कि पंच सरपंच की सीटों पर पार्टी कैंडिडेट को सिंबल नहीं देगी और वहीं जिला परिषद पर प्रत्याशियों को सिंबल दिया जाए या नहीं, इस पर आज फैसला किया जाएगा। तो ये बीजेपी कोर की ये बैठक होने वाली है। साथ में बता दें कि अब हरियाणा में जो चुनाव आयोग के द्वारा है वो बैठक यानी कि सात अक्टूबर यानी कल के दिन ली जाएगी। इस पर अब फाइनल यानी अंतिम मीटिंग है, इस पर फैसला लिया जाएगा कि चुनाव यहाँ पर कब होंगे। तो बड़ी खबर निकल कर आ रही है। और इसके साथ ही शिक्षा मंत्री के नेतृत्व में बनी है कमेटी। तो पंचायत चुनाव को लेकर के हरियाणा के शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर के नेतृत्व में तीन मेंबरी कमेटी बनाई गई थी। कमेटी और डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन इंचार्जों ने जिलेवार अपनी रिपोर्ट सीएम मनोहर लाल और प्रदेश अध्यक्ष ओपी धनखड़ को सौंप दी है, जिसके बाद पार्टी ने तय किया है कि पंच सरपंच के चुनाव पार्टी चिन्ह पर नहीं लड़ा जाएगा। तो वहीं पंचकुला में होने वाली बीजेपी की मीटिंग में party state incharge Biplab Kumar Deb भी शामिल होंगे। इस मीटिंग में तय होगा कि जिला परिषद के चुनाव सिंबल पर लड़ा जाए या नहीं। इसको लेकर मीटिंग में चर्चा होने की पूरी संभावना है। मीटिंग में पार्टी के अलग-अलग संगठनों के पदाधिकारियों से भी चुनाव के बारे में चर्चा की जाएगी। वहीं चार जिलों का ले चुके feedback Haryana state incharge Biplab Kumar Deb अभी तक फरीदाबाद, कुरुक्षेत्र, कैथल और सोनीपत में कुछ कार्यक्रमों में शामिल हो सकेंगे, हो चुके हैं। और इस दौरान उन्होंने कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों से पंचायत चुनाव को लेकर भी फीडबैक लिया है। संगठनात्मक दृष्टि से प्रदेश प्रभारी का यह पहला प्रवास होगा। पंचकुला में होने वाली बैठकों में सभी कार्यकर्ताओं नेताओं से चुनाव के संबंध में चर्चा करेंगे। तो ये बड़ी खबर है। तो बता दें कि आदमपुर सीट में जो चुनाव होने हैं वो तीन तारीख को यहाँ पर वोटिंग होगी और अक्टूबर भर यहाँ पर आदमपुर चुनाव को लेकर के यहाँ पर बिजी रहेगी प्रशासन। और साथ में बता दें कि सात अक्टूबर यानी कल के दिन चुनाव आयोग बैठक करेगा कि पंचायत चुनाव कब होंगे। तो फ़िलहाल आठ नवंबर तक यहाँ पर जो चुनाव है वो चुनाव की प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। बात करें आदमपुर विधानसभा की, उसके बाद यहाँ पर चुनाव की घोषणा हो सकती है। तो हमने आपको पिछले वीडियो में बताया कि एक नवंबर को हरियाणा दिवस है और उसके पहले कुछ नई सौगातें देने वाली है। और खट्टर सरकार के यहाँ पर तीन साल पूरे हो रहे हैं इस सरकार के सत्ताईस सत्ताईस अक्टूबर को। तो फ़िलहाल ये सौगात देने वाली है, उसके बाद ही पंचायत चुनाव को लेकर के घोषणा हो सकती है। जो पंचायत चुनाव की जो घोषणा है वो आठ नवंबर के बाद होगी और सात अक्टूबर को यहाँ पर फाइन मीटिंग में जो डिसीज़न लिए जाएंगे हम आपको बताएंगे। तो फ़िलहाल आज बीजेपी कोर की बैठक होनी है, जिसमें पंच सरपंच के लिए तो यहाँ पर पहले ही बोल दिया है कि बिना सिंपल पर चुनाव लड़ा जाएगा और जो फैसला होगा आज जो जिला परिषद पर होगा बीजेपी का, क्या चुनाव लड़ेगी या नहीं, इस पर आज फैसला होने वाला है। तो आपकी जानकारी कैसी लगी? धन्यवाद, जय हिंद।